ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत उपयोगी है जिनको dandruff है या जिनके किसी रिलेशन को dandruff है, क्योंकि dandruff में एक ये मिसकंसेप्शन है कि केवल शैम्पू करने से dandruff ठीक हो जाता है। क्योंकि dandruff होता है जब एक नॉर्मल यीस्ट, एक किस्म का फंगस जो हमारे शरीर, सबके शरीर पर होता है, जब ओवर ग्रो करने लगता है स्कैल्प के ऊपर, हमारे सिर में बालों के नीचे, जब वहाँ पर over growth of, rapid growth of ये होनी शुरू हो जाती है स्किन की, और स्किन शेड करती है तो ऑयल बढ़ जाता है। और ये जो फैट होता है ये एक बड़ी अच्छी डाइट होती है ऐसे यीस्ट के लिए, जिससे यीस्ट बढ़ता जाता है और बाद में ये फ्लेक्स के तरीके से नीचे हमारे कंधे, शोल्डर्स पे गिरता है। इस यीस्ट का नाम है मेलेसीजिया। ये यीस्ट हर इंसान के बदन पर होता है। तो ये कहना कि इस यीस्ट की वजह से ये बीमारी हो रही है ठीक नहीं है। और ये शैम्पू क्या करते हैं, इस यीस्ट को ख़त्म करते हैं, लेकिन बेसिक कॉज को तो ख़त्म नहीं करते। इसलिए मैंने सोचा कि ये वीडियो मैं बनाऊं ताकि जिन लोगों को dandruff है उनको पता लगे कि शैम्पू तो करे ही, इसके साथ और क्या करें। ये जो dandruff है ये मेल्स में ज़्यादा होता है और इसमें इसका कंसर्न टेस्टोस्टेरोन लेवल से भी देखा गया है। तो ये जो पेशेंट dandruff के होते हैं इनको अपना टेस्टोस्टेरोन लेवल ज़रूर कराना चाहिए। और दूसरा, अगर मेल्स या इवन लेडीज़, फीमेल्स जिनको dandruff है उनको अपना इंसुलिन लेवल फास्टिंग और पोस्ट प्रेंडियल ज़रूर कराना चाहिए, क्योंकि हाइपर इंसुलिनीमिया से पीसीओडी वाले पेशेंट्स में भी हमने देखा है कि dandruff ज़्यादा होता है। तो शैम्पू करने के साथ साथ अगर वो अपना हार्मोनल इन्वेस्टिगेशन करा लेंगे और अगर हार्मोनल इम्बैलेंस है उनको ठीक कराएंगे तो उनको dandruff ठीक होने में काफ़ी आराम मिलेगा। और दूसरी बात आती है कि क्या शैम्पू एलोन काफ़ी है, जैसे मैंने शुरू में कहा नहीं, तो हमें और क्या करना है, हमें इन्फ्लामेशन ऑफ स्कैल्प जो हो रहा है, जो rapid turnover of skin हो रहा है सिर के ऊपर, जिसमें ऑयल ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहे हैं, जो एक बड़ी फॉडर डाइट है इसके लिए, वो रैपिड टर्नओवर को कम करना है, वो इन्फ्लामेशन को कम करना है। वो हम कैसे करेंगे, हमें डाइट चेंज करनी पड़ेगी, इन्फ्लामेटरी डाइट बंद करनी पड़ेगी। मोटे शब्दों में जो हम प्रोसेस फूड खाते हैं, ऐसा कोई भी डब्बा बंद खाना बाज़ार से लेना बंद करेंगे जिसके ऊपर लिखा होता है डेट ऑफ एक्सपायरी, यानी कि उसके अंदर प्रिजर्वेटिव मिले होते हैं जो हमारे इंटेस्टाइन में इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस करते हैं, वो बंद करना पड़ेगा। हमें वेजिटेबल ऑयल्स खाना बंद करना पड़ेगा और प्रेफरेबली देसी घी में खाना खाएं थोड़ी मात्रा में, और कच्ची घानी के सरसों का तेल इस्तेमाल करें और अपने पेट में एसिड प्रोडक्शन बढ़ाएं। अगर आप कोई पेंटोप्राजोल वगैरह जैसी गोली खा रहे हैं एसिडिटी के लिए, वो बंद करें और नींबू पानी ज़्यादा लें, एप्पल सीडर विनेगर आप ले सकते हैं एक चम्मच सुबह शाम। ये जो कुछ मैं बता रहा हूँ ये अपनी डॉक्टर की गाइडेंस के साथ करें। तो आप नोट करेंगे कि आपको अगर dandruff रहा है तो शैम्पू के एप्लीकेशन के बाद ठीक नहीं हुआ तो अपनी डाइट को चेंज करने से और अपने हार्मोनल इम्बैलेंस को ठीक करने से आप उसको ठीक कर पाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। मैं चाहूँगा कि मेरे इस तरह के छोटे छोटे अपडेट अगर आपको फ़ायदा करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक माइंडेड पीपल में शेयर कर दीजिए। Thank you.